ओम शांति। आज 2 नवंबर 2021 है और आज बाबा हमें सकाश देने के लिए पहले हमारी क्या अवस्था होनी चाहिए उसकी ओर हमें इशारा दे रहे हैं। तो आइए जानते हैं आज के बाबा के AvyaktIshare. अब अपनी उड़ती कला द्वारा फरिश्ता बन चारों ओर चक्र लगाओ और जिसको शांति चाहिए, खुशी चाहिए, संतुष्टता चाहिए, फरिश्ते रूप में उन्हें अनुभूति कराओ। वह अनुभव करें कि इन फरिश्तों द्वारा शांति, शक्ति, खुशी मिल गई। फरिश्ता जितना हल्का होता है उतना ही वो अंदर से भरपूर होता है। स्थूल रूप से देखा जाए तो जितना हम चीज़ को भरते जाएंगे वो उतनी भारी होती जाएगी, लेकिन फरिश्ता सूक्ष्म रूप से सर्व गुणों से और सर्व शक्तियों से जितना भरपूर उतना ही हल्का। क्यों? क्योंकि ये चीज़ें हमें देने वाला कौन है? ये देने वाला हमें बाबा है। तो जितना ज़्यादा हम इनको बाबा से अनुभव करते हैं, हम बाबा के उतना करीब आते हैं और हमारी स्थिति बाप समान होती जाती है। वर्तमान समय ये उड़ती कला का समय है, क्योंकि हमें किसी भी बात में अब रुकना नहीं है, अटकना नहीं है। रेगड़ी पहनने का, चलने का, पुरुषार्थ में पीछे आने का, संभल करके फिर आगे जाने का समय अब नहीं रहा। भल कोई ज्ञान में नया भी है, वो कहे हम तो अभी छोटे हैं ज्ञान में, लेकिन समय और वायुमंडल उनको इस समय सहयोग दे रहा है उड़ती कला में स्वयं जाने का। दूसरी बात जो बाबा ने बताई कि फरिश्ता बन के हमें करना क्या है, हमें सबसे पहले तो परखने की शक्ति चाहिए कि किस समय, किस परिस्थिति में, किस आत्मा को किसकी आवश्यकता है, और उसके बाद वो चीज़ स्वयं हमारे स्टॉक में हो तभी हम उसको एक सेकंड में उसका अनुभव करा सकेंगे। जैसे छोटे बच्चे होते हैं वो सॉलिड डाइट नहीं खा सकते हैं, तो उनको लिक्विड डाइट या उनको उस प्रकार की डाइट दी जाती है। ऐसे ही आत्माएं अब इस समय पर इन परिस्थितियों में बाबा का पूरा का पूरा परिचय नहीं ले पाएं, भले भले वो ज्ञान को खुद मंथन ना कर सके, लेकिन इस समय हम आत्माएं जिनका स्वरूप है जगत के उद्धार मूर्त, उनका कर्तव्य बनता है कि हम अपना मंथन किया हुआ, अपने जो हमने ज्ञान से और बाबा से शक्तियां एकत्र की हैं वो हम उनको दिलाएं।
इसलिए वर्तमान समय फरिश्ता स्वरूप के द्वारा हमें सबसे पहले तो जो हमने बाबा से पूरी प्रकार से सर्वगुण और शक्तियाँ अनुभव की है, उनका स्वरूप बने और फिर उस स्वरूप के द्वारा उड़ती कला से सर्व का भला करें। ओम शांति।